हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Shaheen Syed, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे dodha barfi. ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। सिंपल Ingredients आपने ऐड करने हैं, इसमें कोई भी खोया या फिर मिल्क पाउडर का इस्तेमाल नहीं करना है। बहुत ही दानेदार परफेक्ट सा टेक्सचर आया है। ये देखिए, जैसे कि एक कलाकंद की barfi होती है। ये हरियाणा का बहुत ही प्रसिद्ध मीठा है और आप ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। तो चलिए बनाते हैं dodha barfi. तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई चढ़ा दी है। इसमें हम ऐड कर देंगे desi ghee. कोई भी मिठाई desi ghee में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। आप चाहें तो थोड़ा सा घी ऑयल मिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो टेबल स्पून भर के ऐड किया है घी। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक तिहाई कप। तो अगर आप छोटे चम्मच से नापेंगे तो छः चम्मच यहाँ पर मैंने लिया था सूजी, यानी कि गेहूं का दलिया। ये गेहूं का जो क्रैक्ड व्हीट आता है ना, बारीक बारीक सूजी, वो लिया है। आप मोटी या छोटी कोई भी वैरायटी ले सकते हैं। और इसको बस एक से डेढ़ मिनट आपने भून लेना है। ये देखिए, एक से डेढ़ मिनट के बाद इसमें थोड़ी सी खुशबू आने लगेगी, हल्का सा कलर पिंक हो जाएगा, बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करेंगे इसको। और फिर मैंने गैस का फ्लेम लो कर लिया है। आप चाहे तो ऑफ़ भी कर सकते हैं, क्योंकि हम इसमें दूध ऐड करने वाले हैं। तो कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि बिल्कुल हाई फ्लेम पर अगर आप दूध ऐड करें या बहुत ज़्यादा गर्म में ऐड करें तो उससे दूध जो है ना वो फट सकता है, इसलिए गैस का फ्लेम ऑफ़ कर ले। दूध तकरीबन मैंने पौना लीटर लिया है, उबाल कर ठंडा किया लिया है, आप कच्चा भी ऐड कर सकते हैं। और फिर मैंने गैस का फ्लेम ऑन किया है। जैसे ही इसमें उबाल आ जाता है तो सबसे पहले आपने फ्लेम लो कर लेना है। यहाँ पर देखिए तीन से चार मिनट ऊपर हो गया है, थोड़ा सा रिड्यूस हो गया है। इसमें बेसिकली जो हमने सूजी ऐड करी है ना, वो अच्छी तरह से फूल कर पूरी तरह कुक हो जाना चाहिए। तो अभी वहाँ पे मैंने उसको लो फ्लेम पे छोड़ दिया है। यहाँ पर मैंने लिया है दो टेबल स्पून दही और इसके साथ हम ऐड कर देंगे desi ghee. तो desi ghee को मैंने थोड़ा सा पिघला कर ऐड किया है, आप चाहे तो ऐसे ही ऐड कर सकते हैं, दो टेबल स्पून। और फिर इसको थोड़ा सा हम मिक्स कर लेते हैं ऐसे, ताकि इसमें जो दाने वो थोड़े डिज़ोल्व हो जाए। तो बस यहाँ पर एक स्मूथ सा पेस्ट तैयार हो गया है। अगर बहुत ज़्यादा स्मूथ नहीं है तो भी चल जाएगा। और इसको अभी मैंने साइड में रख दिया है। दूसरी तरफ एक बोल में मैंने ऐड किया है डेढ़ टेबल स्पून coco powder.
थोड़ा सा मैंने ज़्यादा लिया है,
इससे कलर और टेस्ट दोनों एनहांस होता है barfi का। और थोड़ा सा कलर को और एनहांस करने के लिए मैंने यहाँ पे ऐड किया एक चौथाई टीस्पून जितना खाने वाला orange food colour.
थोड़ा सा इसमें ऐड कर देंगे फूड कलर, एक पिंच जितना, बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसको थोड़ा सा गाढ़ा सा घोल बना लेंगे।
दो टेबल स्पून पानी ऐड करना है आपने और बस इसको बीट कर ले।
तो अच्छे से तो ये देखिए कितनी अच्छे से मिक्सचर यहाँ पे तैयार हो गया, बिल्कुल लम्स नहीं है इसके अंदर।
स्मूथ हो जाए ये ऐसे, बिल्कुल लम्ब्स डिज़ोल्व हो जाए तो इसको भी हम साइड में रख देते हैं, इसको हम बाद में ऐड करेंगे। तब तक यहाँ पर देखिए तकरीबन पाँच मिनट ऊपर हो गया है, थोड़ा सा दूध और रिड्यूस हो गया है और दाने इसमें बड़े दिखाई देने लगे। साइड में जो लग जाता है ना उसको थोड़ा सा क्लीन कर ले, वरना वो जल जाएगा। अब यहाँ पे दही का मिक्सचर मैंने ऐड कर लिया है, दही और desi ghee का। इसको हमने मिक्स कर लेना है, क्योंकि हमने दही ऐड करी है वो खट्टा होता है, इसकी वजह से दूध थोड़ा सा फट जाता है और दानेदार सा टेक्सचर आता है। तो बेसिकली उसका यहाँ पर वही रोल है कि उसको थोड़ा सा हमने दानेदार बना लेना है। अगर आपके पास दही नहीं है आप थोड़ा सा नींबू का रस पानी में मिला के भी ऐड कर सकते हैं। बस थोड़ा सा दानेदार हो जाना चाहिए उसका टेक्सचर। और यहाँ पर पाँच मिनट और कुक करने के बाद दाने बिल्कुल बड़े बड़े हो गए और मैंने दबा कर चेक कर लिया। आप खाकर चेक कर सकते हैं, पूरी तरह से कुक हो जाना चाहिए। जब सूजी पूरी कुक हो जाए उसके बाद ही चीनी ऐड करिएगा। तो एक कप भर के मैंने चीनी ली है। चीनी ऐड करते के साथ ये बहुत ज़्यादा पानी रिलीज़ कर लेगा, ये देखिए ऐसे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे ये coco powder, food colour और पानी का जो मिक्सचर बनाया था ना वो। ये ऐड करते के साथ आप देख सकते हैं इसको कितना बढ़िया कलर आ गया है। तो इसका टेस्ट भी इससे बहुत ज़्यादा एनहांस होता है। चीनी बहुत पानी रिलीज़ कर लेती है और फिर इसको सुखाने के लिए बहुत टाइम लगेगा, इसलिए थोड़ा सा फ्लेम ना अपने मीडियम हाई रखना है। लास्ट में बस एक स्पून मैंने desi ghee ऐड कर लिया था शाइन और ग्लेस के लिए। जैसे जैसे ये पकेगा, मिक्सचर ड्राई होगा, तो इसके बाद ये जो दाने हैं ये और भी ज़्यादा सॉफ्ट और मुंह में घुल जाएंगे और साइड में घी रिलीज़ हो जाएगा। हमने इसको इतना भून लेना है कि थोड़ा सा ना ये ड्राई हो जाए। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं मिक्सचर ड्राई हो गया। इस समय गैस का फ्लेम थोड़ा सा लो मीडियम कर ले जब ये थोड़ा ड्राई होने को आया है। अगर आप हाई पर ही भूनेंगे तो फिर ये नीचे से लगकर जल सकता है, क्योंकि इसमें चीनी होती है और फिर उसको कंट्रोल करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। इसलिए मेक श्योर करके फ्लेम थोड़ा सा लो मीडियम ही है और उसमें आपने चलाते चलाते इसको भून लेना है। अभी कुछ देर के बाद यहाँ पे देखिए और थोड़ा सा ड्राई हो गया है, ये बिल्कुल घी छोड़ दिया इसने और एक सार हो गया मिक्सचर। इतना ही कुक कर लें। चम्मच पर भी ये थोड़ा सा अभी लग रहा है तो मैंने इसको निकाल लिया है साइड में। मैंने यहाँ पे इस तरह से लोफ टिन लिया है, आप इसके जगह पे कोई थाली भी ले सकते हैं स्टील वाली। थोड़ा सा ग्रीस करना है तो कर लें उसको। मैंने यहाँ पे बटर पेपर लगाया था इसलिए इस पर ग्रीसिंग की ज़रूरत नहीं है। और फिर इसके ऊपर ये barfi ऐड कर लें। अगर आप ग्रीस नहीं करेंगे तो हो सकता है कि वो चिपक जाए, इसलिए स्टील की थाली को ग्रीस करके उसके ऊपर ये पोर करके ना आपने इसको शेप दे देना है ऐसे। आप चाहें तो थोड़ा सा और भी इसको ड्राई कर सकते हैं, थाली के ऊपर हो सकता है कि ये फैल जाए। और फिर नट से गार्निश करके तीन से चार घंटा मैंने इसको रख दिया था। सेट होने के लिए थोड़ा टाइम लग जाता है बिकॉज़ चीनी और घी इसमें अच्छे से सेट हो जाता है तीन से चार घंटे के बाद। और अभी मैं इसको कट कर रही हूँ, तो जैसे आपको पीसेस चाहिए उस हिसाब से आप कट कर लें। नट से गार्निश करने की वजह से बहुत अच्छा भी लगता है ये खाने में, इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा है और एक नटी सा फ्लेवर भी आता है। आप चाहें तो इसमें इलायची का पाउडर ऐड कर सकते हैं खुशबू के लिए। आप देख सकते हैं परफेक्ट दानेदार है और बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली सी ये barfi बन के तैयार हुई है। कुछ लोग इसमें खोपरे की चून भी ऐड करते हैं, यानी कि ड्राई डेसिकेटेड कोकोनट। अगर आप ऐड करें तो पाव कप ऐड कर लें, या फिर ड्राई जो कोकोनट है उसको ग्रेट करके फिर पाव कप ऐड करके मिक्स कर लें। हमारे घर में हम नहीं खाते हैं ज़्यादा, तो इसलिए मैंने कोकोनट ऐड नहीं किया है। तो लग रहा है ना टेम्पटिंग, आप भी ज़रूर ट्राई करिए। बहुत ही टेस्टी मिठाई बन के तैयार हुई थी और हमेशा की तरह रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो आपसे मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ बगैर सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। तो बस आज के लिए इतना ही काफ़ी है। आप किस मुल्क से मेरा वीडियो देखते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you so much for watching my video. Take good care. अल्लाह हाफिज़। Bye bye.